तो दोस्तों अमरे चल रही computer fundamental series जिसमें part 1 में मैंने आपको computer के बारे में बताया basically computer parts के बारे में बताया part 1 में computer parts के बारे में मैंने detail जानकर या आपको अलड़ी दी है आपने video नहीं देखा तो description में उसकी link मिल जाएगी लेकिन अब बारी है part 2 की जिसमें मैं आपको CPU के connection के बारे में बताऊंगा हर एक connection को practically कैसे लगाते वो दिखाऊंगा मतलब आपको कई PC अगर attach करना है तो वो आपको आना चाहिए अगर आपके घर पे PC है computer basically और उसे सापसपय के लिए आपको सारे वायरस निकालने तो कैसे निकाल जाते कैसे लगा जाते पावर केबल या फिर VGA केबल, USB केबल, LAN केबल कैसे लगाते कैसे निकालते यह connections हम डीटेल में practically देखने वाले इस पार्ट के अंदर तो चलिए इंतजार किस बात का मैं सतीश शुरू करता हूं complete technology पर यह है computer fundamental का part 2 let's begin इसे अगर देखो कि इस पावर केबल के उपर तो आपको तीन होल नजर आते है ओके तो यह तो यह तीन होल्स आपको रिस्पेक्टिवली तीन पीन्स में लगाने है जैसे कि यह CPU के उपर जो AC230 होल्ड का कनेक्टर आपको दिखा देए यहां पर आपको पावर केबल अट इस पावर के लगाने है और यह तो यह तो पुरानी टेक्नलोजी हो चुकि है आज़ कोई पीस प्यास तो यह तो इसे अट्च और टेच करना थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि इसके अगर चोटी चोटी नीडल्स के साइड की पीन्स रहती थी और वह तो अगर तेड़ी तो भई आपको कीबोर्ड वहां पर भेगना पड़ता था मतलब टेड़ी या टूट गई तो तेड़ी हो गई तो हम सीधा कर सकते वैसे लेकिन यह थोड़ा सा डिफिकल्ड था इन पीन्स को लगाने के लिए तो इसके रिप्लेस्मेंट में अभी आ चुका है USB कीबोर्ड औ पर दिखाए दे रहा है इस तरह से आप इसे लगाएंगे इसे लगाते समय साइड में दो स्कूर रहते याद रखिए और इसे खोलते समय भी इन स्कूर को आपको लूट करना होगा और यह 15 पीन्स विजे आउट पूट रहता है यहां से आपके मॉनिटर के लिए आउट जाता है जिससे आपके मॉनिटर के उपर आप स्क्रीन देख पाते हो इस आउट पूट की मदद से दोस्तों और यह वीजे भी आजकल रिप्ले सो चुका है HDMI में HDMI पीन कैसे रहती मैं आपको दिखाता हूं तो HDMI की पीन आपको दिखाए दे रहे है कुछ इस तरह से रहती है और HDMI आपको High Definition Media Interface यानि कि आपके Computer पे एक High Definition वाला इंटरफेस आपको दिखने मिलता है अगर आप वीजे इस्तेमाल करते हो यहाँ पर दिखाए दे रहे है अगर आप यह लगाते हो तो इतना अच्छा Quality या Clarity आपको नहीं मिलता है जो कि HDMI में आपको मिलता है और यह न आपको HDMI मिल सकता है मिल जाएगा अगर आपने डिमांड की कि मुझे HDMI वाला ही Motherboard लेना है जिसमें वह सपोर्ट करता है HDMI तो ऐसा ही दीजिए तो मैं आपको यह केबल अभी अटेच करके दिखाता हूँ यह बिल्कुल EOSB के तरह केबल रहती है वैसी यह लगाते हैं दिखा आप देख सकते हैं इस तरह से और निकालना बस खीचना इसे लगाते हैं याद रखिए कि यह उल्टा नहीं लग सकता कभी भी याद रखिए यह चो पीन है यह प्रॉपर ली एक शेप उसका दिया रहता है कि एक साइड से लगेगा आप उल्टा लगानी की कुशिश करें यह पर यहाँ पर लगाया जाती है USB पर के अंदर USB Universal Serial Bus याद रखिए कि USB Universal Serial Bus बहुत काम की पर और इसे कैसे अटेच करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ तो यह पर आप देख सकते हैं USB इसे अटेच करना दो बहुत सिंपल है मुझे बैसे भी दिखानी की ज़रूत नहीं फिर भी अपने वीडियो में जैसे मैंने बोला हर एक चीज को में बताऊंगा तो यहां पर में अट्याज कर की इसे दिखाते हो यहां पर यह में अटैज कर रहा हूं और यह अट्याज हो चुक है तिकाई दे रहा है और इसे निकालना बहुत सिंपल है ऐसे Michels साइड में भी USB रहता है, बैक साइड में भी USB रहता है, कम्पीटर के तो आप कई भी चारों में से कई भी कौन सी भी पीन कई भी लगा सकते हैं, जो पीन्स खा लिए उसमें लगा तो बस इतना ही USB के बारे में बताऊंगा, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, यह वीडियो से सीखने मिलेंगे, वित आयो सो सर्टिफिकेट, जियान दोस्तो, ऑनलाइन कोर्से सापको घर बैटे-बैटे महां पर सीखने मिलने वाले, बहुत एक कम फीज में सर्टिफिकेट के साथ, आपका टाइम भी बचेगा, आप रिपीटेड वीडियो देख सकते हैं, तो अब याद रखी, याद रखी, याद रखी, इसके अंदर जो कार्ड है, मदर बोड के पर इसे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड बोलते हैं, और यह जो केबल आपको दिखाए दे रही है, यह आर्जे फूर्टिफाइग कनेक्टर है, बेसिकली, और यह केबल हम लोग इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए हमें इसकी जरूत होती दोस्तो, इसके अलोग अगर आपकी बास वाइपाई डोंगल है, तो वो भी लगा कि आप इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हैं, फिलाल तो केबल के जरिये में कनेक्क करो, एक एंड केबल का मैं यहाँ पे लगाँगा, और फिर यह इंटरनेट यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, जब आपने इससे निकालना चाहोगे तो यहाँ पे आप गौर करोगी कि यहाँ पे एक छोटी सी पीन आपको नजर आ रही है, इस पीन को आपको प्रेस करना होगा और फिर खीचना होगा, याद रखिए लगाते स अजिके के ये केबलो चाहिए, चाहिए, तासे ट उसके बात, नेक्च्ट कनेक्शन आप यहाँ पे और आअपर य साद आज एक। उसमें आप audio output pin insert कर सकते हैं जैसे कि यहां पे मैं आपको दिखाता हूँ यह pin है मेरी 3.5 mm वाली pin और 3.5 mm audio jack और यहां पे मैं इसे insert कर रहा हूँ आप देख पाएंगे इसके बाद आप music सुन सकते हैं जो भी है यहां पे आप उसकी pin लगा सकते हैं म्यूजिक सुनने हो गारा के लिए और तीसरा pin जो है वो amplifier वाँ पे connect आप कर सकते हैं तो यह audio की simple सी information audio jack के बारे मैं ने बताया और नीचे आपको जो दिखाए दे रहा है डिवी आए digital video interface इसके लिए यहां पे है जो कि आप अलग अलग आपके प्रोजेक्टर वगरा connect कर सकते हैं प्रोजेक्टर इसके जरीए भी connect होते हैं और प्रोजेक्टर के लिए आज़कल HDMI केबल भी यूज की जाती है HDMI केबल तो मैंने आपको पहले ही बता है जिससे आप monitor के उपर high resolution अलग डिस्पले देख सकते हैं और यहां पे ग्रापिक काड में वी जीए गया है तो वी जीए तभी अटेच कीजिए है जब आपके पास HDMI मोनिटर अवैलेबल नहीं है HDMI सपोर्ट ने कर आपका मोनिटर तो यू कैन यूज वी जीए बट अगर है HDMI मोनिटर तो गो फार इट तो इतने सारे कनेक्शन्स मैंने आपको दिखा है और साथी में मैं आपको बताऊंगा कि यहां पे प्लस-फ्लस नीचे जो दिखाई दे रहा है यहां पे एक्स्ट्रा कोई भी काड अगर लगाते है तो इसके कनेक्शन्स यहां पे आपका आउट्पूट मिलेंगे बहुत सरे लोग का डाउट रहता कि यह क्यू दिया गया है तो यहां पे यह जो फ्लेक्जिबिलेटी रहती कैबिनेट के अंदर की इसके अंदर अगर अंदर काड लगाते हो आप यहां पे यह जो नेक्वरक इंटर पर्फेस कार्ड खराब हो गया है तो आप नया कार्ड यहां पे लगा कि उसका आउट्पूट यहां पे ग्राफिक कार्ड के नीचे से ले सकते है तो यह पूरा back panel है हमारा जिसमें मैंने आपको अलग-अलग connections बताए पूरी detail में जानकारी मैंने दी मुझे पताए कि यह बहुत ही basic जानकारी लेकिन यह उनके लिए बहुत जरूरी है जो पहली बार computer को हाथ लगाते है तो यह तक computer series का part 2 जिसमें मैंने आपको बताया कि CPU के connection कैसे लगाते है अब step by step हम आगे बढ़ रहे है तो next part में हम keyboard की detail जानकारी लेने वाले detail जानकारी keyboard की उपर keys होती 104 और इनको नहीं जानता वो है बेकार मैं भी rhyming करने लगा हूँ लेकिन next part में मिलते है keyboard के keys के साथ इस वीडियो को like, share, comment, subscribe जो भी है आपने किया होगा description में सारी link दी मेरी website और जरूद चेक आउट करो मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर तबता के लिए अपना कयाल रहो सीखते रहो लोगों को सीखाते रहो बाइबाइ